जय जोहार संगवारी हो, नमस्कार, जय chhattisgarh. स्वागत है आप सबके आपके अपन YouTube channel CG vlogger mamta में। संगवारी हो, आज मैं आप मन बर लेके आ हूँ।
त संगवारी हो, आज मैं अपन बर लेके आऊँ मेथी के पराठा। जैसे कि जो है ठंडी के मौसम है अब सीजन मेथी के है, तो में आप मन ह एकदम आसान तरीका से मेथी के पराठा बना के तैयार कर सकते हो। वैसे मोर चैनल में आप मन ला भरवा वाले मेथी के जो है पराठा और पहले ओकर सब्जी बनाए के बाद मेथी के पराठा वो सब जो है रेसिपी मिल जाही। ये थोड़ा से अलग तरीका से है, आज मैं अलग तरीका से कोशिश करे हूँ आप मन के बीच शेयर करे की। तो चलो फिर शुरू करथन आज की हमारी रेसिपी ला। सामग्री देख लो आप मन। मेथी के पराठा बनाए पर सबसे पहले हमला चाहिए हुई मेथी। एक मेथी ला मैं यहाँ पत्ता पत्ता ला तोड़ डारे हूँ और तोड़े के बाद ना एला छोटे छोटे टुकड़ा में आप मन ला काट लेना है, चाकू के सहायता से हो या हाथ में। वैसे कहे जाते बड़े बुजुर्ग मन हा कि मेथी में हंसिया या चाकू नहीं लगाना चाहिए, लोहा लगे से एकर कड़वापन हा बढ़ जाथे, एकर सेती एला हाथ से ही तोड़ना चाहिए। तो ये कहाँ तक सत्य है आप मन बताओ। तो एक देख सकते हो मैं लहसुन ले हूँ, अदरक ले हूँ, हरियर मिर्ची, धनिया पत्ती, हींग, नमक और हल्दी, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर और मैगी मसाला, दो पैकेट मैगी मसाला है। एकर अलावा गेहूं के आटा। तो चलो फिर मैं आप मन ला बताता हूँ कि एला मैं कैसे बना के तैयार करे हूँ। आप मन प्याज भी ले सकते हो, मैं प्याज नहीं ले हूँ, है ना। तो ये आटा है, आटा में ना दो चम्मच में तेल डालूँ, लगभग यह आधा किलो से थोड़ा ऊपर आटा है। अब एमे मैं यहाँ डाल दूँ लगभग तीन चार मुट्ठी मेथी के पत्ता के। तो देखो मैं यहाँ मेथी डाल दे हूँ तीन चार मुट्ठी। अब एला थोड़ा थोड़ा से मैं तोड़े हूँ, नमक डाल दे हूँ, जो भी मसाला ले हूँ बारी बारी इसमें डाल देता हूँ। हल्दी है, लाल मिर्ची के पाउडर है थोड़ा से, धनिया के पाउडर है, हरियर मिर्ची एक ठन है जिल बारीक काटे हूँ, अदरक लहसुन के जो है किसे हुए पेस्ट संगवारी हो, मतलब किस के ले हूँ मैं कद्दूकस करके। हरा धनिया के बहुत सारा पत्ती ले हूँ मैं यहाँ। एकर अलावा हींग और मैगी जो मसाला आथे ना वो दो पैकेट मोर कर रखाए रही से, तो एला मैं डाले हूँ। एकर से एकर स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाथे। आप मन एक बार जरूर से ट्राई करो। अगर नहीं होई ना तो बाजार में जो रेडीमेड वाले आते ना इसे अलग से बिना मैगी के, तो वाले मैगी मसाला भी आप मन ले लेके आके ओकर बना सकते हो। तो एक देख सकते हो आप ना मैगी मसाला में डाल दे हूँ दोनों पैकेट ला और एला अच्छा से पहले मसल दूँ। हल्दी डाले की रीज़न ये है कि हल्दी से बहुत सुंदर रंग दिखते। तो चलो फिर एला हल्का हाथ से बढ़िया से मसल देथन और थोड़ा थोड़ा से नॉर्मल पानी डाल के कर आटा सान के तैयार करथन। आटा नरम ही सानना है। ये देखो आप मन हा थोड़ा थोड़ा से पानी डाल के मैं है ये आटा ला जो है सान के तैयार करत हूँ। एकदम हल्का हाथ से बढ़िया मसलते हुए सानना है, है ना। वैसे आटा साने ला सब लाथे, पर मैं यहाँ जो है बता देता हूँ तेल जरूर से डालना है आप मन ला आटा में, एकर से आपके पराठा एकदम मस्त नरम रही और अच्छा बनही। एकर अब मैं दोनों हाथ के।
तो ये देखो संगवारी हो, मैं यहाँ आटा ला बढ़िया से जो है सान के रख देता हूँ। अभी हमला बस ऐसे ही सानना है, एक बाद ढक के रख देना है कम से कम दस मिनट, और दस मिनट के बाद एला अच्छा से मसल के एकर लोई काटना है। तो अभी मैं यहाँ बस एला इकट्ठा कर देता हूँ ऐसे, और एला ढक के जो है दस मिनट पर छोड़ देता हूँ। दस मिनट हो चुके हैं। दस मिनट के बाद देखबो, चलो ये देखो हमारा आटा एकदम नरम हो चुके हैं, पहली से ज़्यादा ही नरम हो गए है। तो ये एकदम सही है पराठा पर, एकदम अच्छा से एक पराठा जो है बेला ही। तो एक मैं यहाँ एला एक बार अच्छा से मसल देता हूँ, और मसले के बाद में यहाँ जो है आप मन ला दिखाता हूँ एक लोई ला तोड़ के और एला बेल के। तो चलो एक लोई तोड़ लेथन। अतना कन से आप मन ह अपन इच्छा अनुसार बड़े या छोटे पराठा बना सकते हो। मैं बहुत ज़्यादा छोटे नहीं बनाऊँ, काबर की पराठा थोड़ा से जो है बड़े ही अच्छा लगते हैं ना, तो बड़े बड़े में लोई काटा था वहाँ, और पराठा थोड़ा सा मोटा रही एकर सकती। तो एक देख सकते हो आप मन हा ये अतका बड़ बड़ में लोई काटा था वो। तो ऐसे करके मैं यहाँ जो है लोई काट लूँ और एक तरीके से लोई जो है बना लूँ। तो चलो मैं आप मन ला बेल के भी दिखा देता हूँ। तो एक आप मन ला चौकी ले लेना है और मैं एक चॉपिंग बोर्ड है ओला ले ले हूँ, है ना। एमे सूखा आटा लगाना है लोई में और ऐसे करके आप मन ला बेल लेना है, जैसे पतला रोटी ला बेलथन वैसे। एक मैं गोल गोल पराठा बनाऊँ, आप मन चौकोन तिकोन या जैसे भी आप मन ला बनाना है बना सकते हो। एक लच्छा पराठा भी आप मन बना के तैयार कर सकते हो। ये देखो बिल्कुल ऐसे ही मैं यहाँ बेल के तैयार कर लूँ सबला और जो है सेक लूँ। एकर से पहली मैं आप मन के बीच में शेयर करे हूँ पनीर के पराठा के रेसिपी। पनीर के पराठा बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बने रही संगवारी हो, एक बार आप मन ट्राई जरूर करो, काबर कि मैं जो तरीका बताऊँ बहुत ही आसान है और आप मन ला अच्छा भी लगी और स्वाद भी बहुत बढ़िया रही से। एकर साथ मैं आप मन ला बोला था तभी शायद तीन चार तीन एक दिन होत होही, आप मन जाके चेक कर सकते हो या फिर मैं एंड स्क्रीन में भी दे दूँ। बहुत सारा पराठा के जो है रेसिपी मोर चैनल के अंदर। ये देखा आप मन बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखे हैं, नहीं बहुत ज़्यादा पतला, ठीक ठाक जो है बेल के मैं तैयार करे हूँ। एक मैं यहाँ तवा रख दे हूँ, अच्छा से गर्म हो गए है। अब ओकर बाद रोटी डाल देना है और एला अलट पलट के सेक लेना है। अगर आप मन बहुत ज़्यादा मोटा मोटा बनाहू तो ये एकदम ज़्यादा फूलही, है ना। मैं एला बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बनाहूँ, काबर के मोर घर बहुत ज़्यादा मोटा मोटा जो है पसंद नहीं करे, है ना। अब एक देख सकते हो आप मन, मैं तेल लगा के ला सेकत हूँ, आप मन घी भी लगा सकते हो तेल के जगह। तब मोला ना वैसे पराठा में ज़्यादा घी अच्छा नहीं लगे तो मैं तेल ही लगा देता हूँ। तो एक अलट पलट के जो है सेक देता हूँ संगवारी हो, ये देख सकते हो आप मन हाँ बढ़िया से। और एकदम अच्छा रंग के आतला हमला जो है एला सेक देना है। और एकदम कुरकुरा ये पराठा गरम गरम खाए में ना एकदम स्वादिष्ट लगथे, काबर कि एकदम मस्त कुरकुरा कुरकुरा रहिथे ना, ते कर सती। तो ऐसे ही मैं सबो ला सेक के जो है तैयार कर लूँ। ये देखो एकदम दबा दबा के सेकना है, कहूँ जग ऐसे नहीं लगना चाहिए कि यह जो है नहीं सेका है।
ये देखो हमारे एक ठो पराठा सेका गे है, ऐसे में अउ सेक लूँ। पराठा सेके के समय संगवारी हो बस आप मन ला अच्छा से दबा दबा के सेकना है। ये देखो आप मन हा तो अलट पलट के बढ़िया से सेक देना है। और एमे मैं बहुत सारा धनिया के पत्ती और धनिया के डंठल के इस्तेमाल करे हूँ, मेथी के भी डंठल है, एकर वजह से एमे जो है बेले के समय थोड़ा थोड़ा से छेद आ गए, एकर वजह से पूरा अलग अलग दो भाग नहीं हो पाते, यानी कि फूलत नहीं है, है ना। अगर आप मन थोड़ा मोटा बेलू तो एकदम फूल जाही ये हा। तो एकरा देख सकते हो आप मन हा, मैं एकदम कुरकुरा अलट पलट के दबा दबा के एला सेक के तैयार करत हूँ। मैं एमे अजवाइन नहीं डाले हूँ, आप मन अजवाइन भी डाल सकते हो मेथी के पराठा में। वैसे मेथी के पराठा और कोई भी पराठा में अजवाइन के स्वाद बहुत अच्छा लगथे। आप मन देख लो, अगर आप मन ला डालना है तो बिल्कुल आप मन हा डाल सकते हो। मेथी के बहुत सारा पराठा बनथे संगवारी हो, जैसे कि मेथी के पहले साग बना लो, ओकर बाद ओला भर के आप मन हा रोटी के अंदर बना सकते हो, या फिर सब्जी में ही ओकर आटा सान के बना सकते हो। तो वो सब तरीका मैं अपन चैनल के अंदर शेयर करे हूँ, आप मन हा जरूर से जाके चेक करो। और बहुत ही आसान तरीका, अलग-अलग जो है आकार में, जैसे तिकोना हो गए, चौकोना हो गए, वो सब में मैं आप मन ला बताऊँ पराठा, तो आप मन जरूर से देखो। तो एक हमार सबो पराठा बनके तैयार हो गए, बहुत अच्छा बने संगवारी हो, देख सकते हो आप मन हा। चलो फिर मैं आप मन ला परस के दिखाता हूँ। वैसे मेथी के पराठा ह तो चटनी के संग में बहुत अच्छा लगता है, दही के संग में। आज मेला जो है परसत हूँ, आप मन देखो आगे। तो एकरा गरम गरम एकदम बढ़िया जबरदस्त मेथी के पराठा बन के तैयार है। जैसे कि ठंडी के मौसम है ना, और ठंडी में कुछ गरम गरम मिल जाए तब एकदम मजा आ जाते, आते ना आप मन ला भी। तो एकरा देखो लहसुन के चटनी है जो कि हमारे घर के फेवरेट हरे सबके, और संगे में ही पालक पनीर। पालक पनीर अभी मैं हाँ, जो है आप मन के बीच शेयर करे हूँ एकर वीडियो, एकर नहीं मतलब एकर पहले वो बनाए रहो, ये बाद में वो बनाऊँ। मोर घर वाले मतलब बहुत ज़्यादा पसंद है ये वाले पालक पनीर है, तो फिर से मैं हेल डबल बना हूँ। तो ये देखो संगवारी हो, ये रही आज के हमार मन की जो नाश्ता। आप मन ह जल्दी से बनाओ, खाओ और अपन अनुभव ला जरूर से मोला बताओ।
उम्मीद है संगवारी हो आप मन ला मोर आज की रेसिपी पसंद आई होही। पसंद आइस ना तो आप मन भी जरूर से ए तरीके से बना के देखो, खा के देखो और अपन अनुभव ला शेयर करो मोर कमेंट बॉक्स में। मिलता हूँ आप मन से जल्दी एक नवा वीडियो के संग, तब तक बन मोला दो विदा।